प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। गणित की कक्षा में आज का विषय है कैलेंडर। अंग्रेजी में भी इसे कैलेंडर ही कहते हैं। इस चित्र को देखिए, बच्चे क्या कर रहे हैं? ये क्या बना हुआ है आसमान में? इंद्रधनुष बना हुआ है। बच्चे इंद्रधनुष को देख रहे हैं। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं बताइए? जी हाँ, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। जिस प्रकार से इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, उसी प्रकार से हमारे एक सप्ताह में भी सात दिन होता है। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, जिसे अंग्रेजी में मंडे माने सोमवार, ट्यूसडे माने मंगलवार, वेडनेसडे माने बुधवार, थर्सडे माने बृहस्पतिवार, फ्राइडे माने शुक्रवार, सैटरडे माने शनिवार और संडे माने रविवार। इन सभी में, इन सभी दिनों में छुट्टी का दिन कौन सा होता है? जी हाँ, छुट्टी का दिन होता है रविवार। अच्छा, ये बताइए कि दिन और तारीख हमें कैसे पता चलता है? कहां से हम देखते हैं? जी हाँ, कैलेंडर से देखते हैं। तो आइए कैलेंडर पे ही चर्चा करते हैं। ये देखिए, यह कैलेंडर का एक पन्ना है जनवरी महीने का, जनवरी 2019। कैलेंडर में कौन-कौन सी चीजें दी गई होती हैं? तारीख दिया गया होता है, दिन दिया गया होता है, महीना दिया गया होता है और वर्ष दिया गया होता है। यह जो कैलेंडर कैलेंडर का पन्ना है, इसमें जनवरी महीना सन 2019 की तारीख और दिन को दर्शाया गया है। अब इसे हम देखते कैसे हैं? मान लीजिए हमको यह जानना है कि 2019 में जनवरी में पहली तारीख कब थी, तो हम ये जो गिनती लिखा हुआ है, इस गिनती में एक को ढूंढेंगे। तो यहां देखिए एक, एक यहां है, इसके सीध में हम ऊपर देखेंगे कि कौन सा दिन है। तो एक तारीख को कौन सा दिन? मंगलवार। इस तरह से अगर कह दिया जाए 26 जनवरी कब था, तो इसमें हम 26 तारीख खोजेंगे। 26, ये देखिए 26 को कौन सा दिन? ऊपर जाइए देखिए उसके सीध में कौन सा दिन लिखा हुआ, शनिवार। तो इस प्रकार हम कैलेंडर को देखते हैं। कैलेंडर में कुछ तारीखों को लाल रंग में दिखाया जाता है वे तारीखें होती हैं जो किसी विशेष त्योहार की या रविवार की। देखिए, रविवार को लाल लाल रंग से दिखाया गया है। एक तारीख फ़र्स्ट जनवरी इसलिए लाल रंग से दिखाया गया है। इसी प्रकार से चौदह तारीख को मकर संक्रांति दिखाया गया होगा। छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस है इसलिए दिखाया गया है। तो जो विशेष तारीखें होती हैं, चाहे वो त्योहार हो या छुट्टी का दिन हो, उन्हें कैलेंडर में लाल रंग से दिखाया गया होता है। अब इस कैलेंडर को के आधार पर आपको स्वयं ये चीज़ें बतानी है। जनवरी 19 के कैलेंडर देखो और प्रश्नों के उत्तर दो। 19 जनवरी को कौन सा दिन होगा? जनवरी माह में कितने रविवार हैं? जनवरी माह में कितने रविवार हैं? अब यहाँ गिन लेंगे। एक, दो, तीन, चार रविवार हैं। फिर जनवरी माह की अंतिम तारीख पर कौन सा दिन होगा? अंतिम तारीख यानी 31 जनवरी 31 जनवरी यहाँ लिखा हुआ है। अब इसके ऊपर सीधे चले जाइए, गुरुवार या बृहस्पतिवार जिसको कहते हैं। दूसरे सोमवार को कौन सी तारीख है? पहला सोमवार सात तारीख, दूसरा सोमवार चौदह तारीख। ठीक है, इस प्रकार से हम कैलेंडर को देखते हैं। अब हम बात करते हैं महीनों में दिनों की संख्या। एक महीने में कितने दिन होते हैं? तीन तरह की बातें होती हैं। फरवरी 28 दिन का होता है, उसके बाद कुछ महीने 30 दिन के होते हैं और कुछ महीने 31 दिन के होते हैं। कैसे हम जानेंगे कि कौन सा महीना 30 दिन का है और कौन सा महीना 31 दिन का है? इसके लिए देखिए ये चित्र। इस प्रकार से हम मुट्ठी बंद कर लेंगे और यहाँ से गिनना शुरू करेंगे। जनवरी, फिर नीचे वाला फरवरी, फिर ऊँचे वाला मार्च, फिर नीचे वाला अप्रैल, ऊँचे वाला मई, नीचे वाला जून, फिर ऊँचे वाला जुलाई, फिर दूसरे हाथ पर ऊँचे वाला अगस्त, नीचे वाला सितंबर, ऊँचे वाला अक्टूबर, नीचे वाला नवंबर और ऊँचे वाला दिसंबर। ये जो ऊँचे ऊँचे पर जो महीना आएगा वह 31 दिन का होगा। जैसे जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर, ये महीने होंगे 31 दिन के। और बकिया जो नीचे वाले भाग पर जो महीना आएगा, जैसे फरवरी, अप्रैल, जून, सितंबर और नवंबर, ये 30 दिन का होगा या 28-29 दिन का होगा।
ठीक है? तो हमको लगता है आप लोग भी इस तरह से करके समझिए और जानिए कि कौन सा महीना 31 दिन का होता है और कौन सा 30 दिन का होता है अथवा 28 दिन का। फरवरी 28 दिन और 29 दिन का जो महीना होता है वो फरवरी होता है। बस एक महीने को छोड़ दीजिए तो बकिया जो भी नीचे वाले महीने हैं वो कितने दिन के होंगे? 30 दिन के होंगे। तो जब भी कोई आपसे पूछे कि कोई किसी महीने के बारे में कि कितने दिन का है, तो आप इस प्रकार से अपने हाथ पर तुरंत गिन करके उसे बता देंगे कि यह महीना कितने दिन का है। समझ में आ गया? अब देखिए, एक वर्ष में कितने महीने हैं। आप अपने घर में टंगे हुए कैलेंडर के पन्नों को देखिए और उससे गिन करके बताइए कि एक वर्ष में कितने महीने होते हैं। यहां भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। अब इनको गिन लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह महीने हैं। एक वर्ष में कितने महीने हैं? बारह महीने हैं। इकतीस दिन के कितने महीने होते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात महीने इकतीस दिन के होते हैं। और तीस दिन के कितने? एक, दो, तीन, चार महीने तीस दिन के होते हैं। और एक महीना जो फरवरी होता है वह कितने दिन का होता है? वह अट्ठाईस अथवा उनतीस दिन का होता है। इस प्रकार इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं, कौन-कौन से दिन होते हैं, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में। कैलेंडर में कौन-कौन सी चीजें दर्शाई गई होती हैं, दिन, तारीख, महीना और वर्ष। और तीसरा कि कौन सा महीना कितने दिन का होता है। आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे कैलेंडर के ही अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।